ये देखिए सुबह का हनले का नज़ारा।
Hi, good morning friends and welcome to my new vlog। और आज हम मेरक से जा रहे हैं हनले। हमारा चेकआउट हो गया है
डाल देंगे।
Today is 25th of August.
25th of August अपना we are going to Hanle from Merak. Actually distance wise वो 3 घंटे का है, पर हम रुक रुक के बर्डिंग करके जाएंगे, तो इसीलिए।
और ये गुड लक वाली चाय पी के हम पीसफुल होम स्टे से निकल रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे रिमोट एरिया में पेट्रोल वगैरह नहीं मिलता है, इस टाइप का ये पेट्रोल वगैरह कैरी करते हैं अपने साथ में ताकि बीच में कभी दिक्कत ना आए। काफ़ी सारे आप देख सकते हैं फॉरेनर्स भी यहाँ पे आते हैं ये बाइक राइडिंग करने के लिए।
नेक्स्ट पड़ाव है खेकतक गांव, जहां हम ढूंढेंगे तिबेटन पार्ट्रिज।
गांव के ऊपर हम लोग ज़रा सर्च कर रहे हैं, थोड़ा सा कॉल आया था इसके लिए वो साइड में जाके देखेंगे। तिबेटन पार्ट्रिज का पूरा हैबिटेट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। हम लोग अभी ये खेकतक विलेज है उसके ऊपर आए, ठीक है। और काफ़ी मतलब सांस फूलती है क्योंकि ट्रैक करके आपको थोड़ा सा ऊपर आना पड़ता है। So be prepare for that. हमने तो साइट किया था लेकिन वो कहीं इसमें छुप गए, सो उसी को ढूंढने का काम हम लोग कर रहे हैं। रिग्जिन वो साइड गए, मैं ये साइड हूँ, वो दोनों वो साइड में है।
ये देखिए कौन मिला है, शायद से ये लार्ज ईयर्ड Pika है। यहाँ हवा का आवाज़ इतना ज़्यादा है कि Robin accentor का आवाज़ कम आ रहा है और हवा का ही आवाज़ ज़्यादा है।
ये हाल होते हैं हाई अल्टीट्यूड में आप ट्रैकिंग करते हो तो आवाज़ भी निकलना मुश्किल हो जाता है। बैठो थोड़ा रुक के, हाँ
एक मिनट रेस्ट करते हैं, एक मिनट रेस्ट करते हैं, फिर निकलते हैं।
यस यस, आ जाओ, थोड़ा रेस्ट करना ही बेस्ट है। Rest is best in high altitude.
या अच्छा, Robin accentor मिला, कॉलिंग वीडियो भी मिला, फोटो भी मिला।
हाँ यस, अभी और क्या मिलता है देखेंगे। ये
देखेंगे चाइनीज रूबी थ्रोट को
रूबी थ्रोट का चांस है यहाँ पे। ये जो हाँ हैबिटेट है वो लग रहा है कि यहाँ पे रूबी थ्रोट मिलेगा।
ये एरिया में वो मिलता है सर बोला।
Let's see. थोड़ा सा रेस्ट हो गया है अभी, थोड़ा बेटर लग रहा है, तो और भी जगह एक्सप्लोर करेंगे। ये व्यू देखिए यहाँ से।
यहाँ से पूरा नीचे खाकतक विलेज दिख रहा है और ये पूरा पेंगोंग लेक भी दिख रहा है। यहाँ पे कुछ फील्ड्स है, ऊपर ये देखिए बैरल लैंड है एकदम। और हम लोग बस ये एज पे चल रहे हैं, ऐसा आप समझ लो। एक हाइट गेन किया है जहाँ से हम लोग को पूरा व्यू मिलता है। तो क्या है, कहीं पे भी बर्ड का कुछ कॉल्स आता है तो हम लोग इजीली यहाँ से जा सकते हैं, because अगर नीचे जाएंगे तो फिर ऊपर आना बहुत मुश्किल होता है। काफ़ी ऊपर पहुँच चुके हैं, अभी वो गाड़ी के इधर जाना है। हमारे दो बंदे नीचे है, रिग्जिन नीचे है, हमारे योगी भी नीचे गए हैं।
और योगी नीचे गए हैं।
तो अभी हम लोग थोड़ा सा, थोड़ा नहीं काफ़ी नीचे जाना है। मैं आपको गाड़ी दिखाता हूँ कहाँ पे, ये भी आपको जूम करके दिखाता हूँ हमारा। अरे हाँ वो देखिए, वो कुछ दिख रहा है आपको, वहाँ पे गाड़ी है। एक्चुअली वो जो पानी का ऊपर ये था ना, वहीं पे एक पहला स्पॉट हुआ।
हाँ हाँ जी हाँ
मैंने जैसे camera लगाया वो I think ऊपर चला गया।
ठीक
फिर आप लोग जब ऊपर गए ना तब वहाँ से आपको दिखा।
हाँ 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 मेरे को वो सर फोटो लेने से अच्छा था।
एक्चुअली योगी, हाँ बराबर।
<laughs> उसने गलत किया, उसने मिस किया।
<laughs> वो क्या हुआ, वो एक्चुअली वो पहले देखा अच्छे से देखना, हाँ वैसे, हाँ वो देखने के चक्कर में फोटो मिस हो गया उसका।
हाँ अच्छी है, हाँ देखा नहीं बोलता है। सही फोटो मिस हो गया।
चलता है, wildlife इसी के लिए तो चैलेंजिंग है ना कि हाँ फटाफट अगर मिलने लगा तो कुछ <laughs> मज़ा ही नहीं है इसमें।
हाँ मजा नहीं है।
ये चैलेंज है, इसके लिए wildlife photography में मज़ा आता है। हाँ ये किसका बरोज है?
ये मरमुट का सर,
अच्छा
मरमुट का है, मरमुट निकाल के रेड को का डेंट बनता है ये।
अच्छा, मरमोट जाने के बाद रेड फॉक्स यूज़ करते हैं।
हाँ ज़्यादा कहाँ
<laughs> सही है, ये देखिए
साइज के लिए,
ऐसे गुम हो गया था।
साइज, हाँ या
साइज अंदाज के लिए मेरा जूता देखिए, ठीक है।
राइट।
यहाँ से वो भी तरह करेंगे।
अरे
एंड उसके बाद I started doing TWI।
अरे आप ट्वाइट बोल रहा था, मैं सुन रहा, मुझे समझ में आया फ्लाइट, मैं बोला फ्लाइट, मैं ऊपर चेक कर रहा हूँ कि फ्लाइट में कहाँ पे पार्ट्रिज वगैरह दिखा क्या।
क्या बकवास है यार।
अरे लेकिन आप इतना दूर था तो कैसे पता चलेगा? और इसको भी पूछा कि नहीं? हाँ कृष्णन तेरे को पूछा कि
हाँ करेक्ट करेक्ट, मुझे पूछा ये क्या बोल रहा है, फ्लाइट बोल रहा है, फ्लाइट बोल रहा है, क्या बोल रहा है?
अरे यार मैं फ्लाइट क्यों बोलूंगा यार,
अरे फ्लाइट ऊपर
अरे
प्लेन पकड़ना है क्या?
कुछ है, ऊपर कुछ फ्लाइट में आ रहा है, ऐसा सोच सकते हैं।
अरे यार मैं ऊपर देख रहा हूँ क्या?
मी
नहीं, एटलीस्ट not look. अगर फ्लाइट है तो मैं ऊपर देख रहा होगा ना।
मैं भी चिल्लाया, योगी रिटर्न है क्या क्या, मैं भी चिल्ला रहा हूँ,
तुम लोग ना एकदम बेवकूफ लोग हो। उसके बाद मैं I started doing TWI।
कुछ भी never reached us. I asked you if you are you asking us to return, ऐसा मैं
चलो मिला ना C,
अरे because I already have good pictures of twite, I thought you wanted twite, right?
पूछा।
हाँ राइट राइट,
तो I thought अच्छा पिक्चर्स दे रहा है तो ले लो।
हाँ
आज Robin सेंटर के ना 3 बच्चे थे एक जगह,
पिंक वर्ड। हाँ,
हाँ
तीनों घूम रहे थे एक जगह।
रॉबिन एक्सेंटर काफी भर भर के था।
अरे व्यू शॉट लार्क अच्छा शॉट दिया हमको, वो भी है यार,
हाँ चलो,
वाइट भी देगा।
मिलेगा मिलेगा,
वाइट भी देगा देगा। और ये
बट I thought
अगर हम ट्राई करेंगे तो सब मिलेगा।
ये बताया है
हाँ
सब कुछ मिलेगा।
योगी भाई ने अकेले अकेले ट्वाइट निकाला, हम दोनों को एक साइड में बोला उधर देखो उधर देखो।
हाँ
हाँ और हाँ हमको बोला उधर देखो उधर, फ्लाइट में देखो फ्लाइट में।
हाँ हाँ हाँ
हाँ हम लोग फ्लाइट में पार्ट्रिज ढूंढ रहे और ये मस्त वहां पे ट्वाइट।
हाँ हाँ देखो, हाँ
हाँ बोलते वक्त ये बोल सकता था TWIT।
ये देखो पहले मेरा लद्दाख ट्रिप का
अरे वाह, वेरी गुड।
हानले में ये देखो भाई, ये पिंक रम दिख रहा है, उसका शान है ये पिंक रम।
हाँ इसमें वो चमक रहा है।
लद्दाख हानले में मिलेगा यार।
लेकिन यार ये योगी भाई, ये आपको शोभा देता है क्या अकेले अकेले आपने ट्वाइट निकाला?
शोभा देता है यार, शोभा मेरी बीवी है हमेशा।
<laughs> देखो कितना याद आ रहा है घर का उनको।
अरे यार ये दोनों ट्वाइट में ना पिंक है ही नहीं।
है ही नहीं है क्या
चलो जाने दो, अच्छा हुआ वो हम लोग को
वो बाकी लोग के पास थे, ये दो मैंने जो क्लिक किया, ये जो मैंने जो क्लिक किया उसके पिंक है ही नहीं।
है ही नहीं तो जुने।
एक्चुअली ना हम लोग को बिना लेके वो किया ना, इसके लिए उसके ऊपर पिंक नहीं है, अदरवाइज हमको लिया होता ना।
हाँ देखो,
हाँ हाँ
ट्वाइट का शाप लग गया।
और कल बोला I feel happy when others feel happy.
<laughs>
हाँ अब ये सब बोलने के लिए।
हाँ ये सब खाली बोलने के बाद।
हाँ और बोलते मेरी फिलोसफी is like that.
दे दो मेरे को यार, अकेले अकेले खा रहे हैं, पहले सबको खिलाने का।
हाँ वो उसका फिलोसफी में नहीं है।
हाँ वो फिलोसॉफी नहीं है।
हाँ फिलोसफी में है कि हाँ पहले मैं खाऊं फिर बाद में लोग।
हाँ
राइपर मेरा है यार।
ये एक फिंगर है, ऐसे
इधर भी देख रहे हैं आप
ये देखिए फर्स्ट फिंगर है ना,
टोटल 9 फिंगर्स है।
हाँ करेक्ट, उधर भी पोस्ट है
ये है क्या फर्स्ट फिंगर?
यहाँ का लास्ट विलेज था, उसके बाद पूरा no mans लैंड है,
तो अगर कोई इंडिया में they should research it.
थोरियम का। They should do, yeah.
कोई भी गांव
अगर करा ना
Come up with
हमें लगा नहीं ना।
everybody will be because then we have
अभी सुशल आने वाला है।
we have okay.
unlimited supply of thorium.
तो देखिए कोई नहीं है यहाँ पे। ओहो ये देखिए कियांग नीचे जा रहा है, ये यहाँ पे कियांग है। ये देखिए मैं मोबाइल से ले रहा हूँ, थोड़ा सा आपको जूम करता हूँ तो अगर दिखा तो दिखा। ये रास्ता देखिए चुशुल की तरफ जा रहा है।
ये चुशुल गांव है और चुशुल गांव से होके हम लोग जा रहे हैं आगे।
हाँ,
हम लोग बॉर्डर के कितने करीब है देखिए। ये जो पहाड़ है ना ब्लैक वाला, यहाँ पे जो रोड दिख रहा है, अभी मैं यहाँ से दिखा नहीं सकता हूँ लेकिन हमको दिख रहा है। ये मैं ट्राई करता हूँ जूम करके। तो ऊपर में थोड़े से रोड है, वो चाइना के रोड है। तो हम लोग इतना नज़दीक है, ऑलमोस्ट कितना किलोमीटर, कितना ये रहेगा यहाँ से?
यहाँ से 6-7 किलोमीटर है।
6-7 किलोमीटर में बॉर्डर है।
हाँ सर, बॉर्डर है।
ओहो, तो
देखिए ये लगभग no mans land है। सो जस्ट हम लोग अभी Rezang la मेमोरियल पे आ गए हैं।
बहुत ही बढ़िया Rezang la मेमोरियल।
1962 में यहाँ पे जो इंडिया चाइना वॉर हुआ था, उस वॉर में जो अपने जवान शहीद हुए थे उनकी याद में ये Rezang la मेमोरियल 1963 में यहाँ पे बनाया गया। ये देखिए, ये जो लेफ्ट साइड में रास्ता जा रहा है वहाँ पे नो एंट्री है। थोड़ा ज़रा आगे जाके रुकते, कुछ मिलता है क्या देखेंगे।
सो गाइस, अभी हमने जस्ट वेसल को स्पॉट किया है, अभी देखते हैं उसका वीडियो मिलता है क्या, ट्राई करते। देखिए यहाँ पे दिख रहा था ये जो ऊपर में ये जो है ना, यहाँ पे, वहाँ से वो अभी नीचे गया है झाड़ी में। सो हम लोग उसको ट्रैक करेंगे।
वाह, एक नंबर, क्या साइटिंग है मैन। Mountain Weasel ज़बरदस्त। हिमालयाज़ में ये जम्मू कश्मीर, लद्दाख और सिक्किम के पर्वतीय इलाकों में दिखाई देते हैं। अल्पाइन मीडोज और एवरग्रीन forest में रहना ये पसंद करते हैं। इनका मूवमेंट इतना फास्ट है कि इनको लोकेट करते करते ये दूसरी जगह पहुंच जाते हैं। इस पत्थर के टीले में शायद इसने अपना घर बना लिया है, क्योंकि ये बार बार वहीं पे जा रही है। अरे thank you bro, जाते जाते मस्त दर्शन दे दिया।
काफ़ी फास्ट मूवमेंट था लेकिन यस, फिर भी हम या
थोड़ा शॉर्ट्स मिला है, गुड वीडियो आल्सो, बहुत अच्छा हुआ।
बहुत ट्राई किया हमने लेकिन वो रुकता ही नहीं था और उसको हाइड करने के लिए बहुत सारा ये था ना जगह।
श्रब्स है
हाँ
तो अच्छा है ओवरऑल।
या बहुत बढ़िया।
सो गाइज ये देखिए, ये जो स्पॉट है यहाँ पे चाइनीज़ रूबी थ्रोट मिल सकता है, टिकल स्लीप वॉबलर मिलता है एंड Mountain Weasel यहाँ पे मिल सकता है। सो यहाँ पे एक हॉल्ट आपका बनता ही है।
ओ भाई फाइनली टॉयट मिल गया। ये देखिए मस्त खा रहा है, वाह। तू खाते जा, हम लोग वीडियो बनाते, एक नंबर। अरे भाई ये बच्चे को कौन अकेला छोड़ा है यहाँ पे? रुक के देखना पड़ेगा किसका बच्चा है, ज़रूर माँ बाप आसपास ही कहीं होंगे। क्या मस्त रिवर्स जंप मारा है भाई। टिकेल्स लीफ वॉबलर।
और साथ ही साथ में हॉर्न लार्क और उसके बच्चे के साथ में हमको वीडियो मिला। चाइनीज़ रूबी थ्रोट दिखा लेकिन उसका फ़ोटो नहीं मिल पाया।
हाँ, वेरी गुड वेरी गुड। हाथ इशारा किया तो सभी बोला।
जब मैं उधर देख रहा हूँ हाथ इशारा करते हो, एंड मैं जब देख रहा हूँ and you are clicking continuously.
हाँ, you are saying Christian, what is it, what is it? I said come come that time, that is the time.
That is when I was already close to you.
No, you are not close, you are still far.
No, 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 नहीं नहीं नहीं, nonsense.
I am saying, and उधर से you are shouting, what is it, what is it, what is it? You want to shout, you want to shout?
You are a liar.
Yeah, fine, you can call me anything, I have no problem.
अरे सामने साइटिंग है तो उसको शाउट कैसे करके बुलाएगा?
हाँ, शाउट कैसे करेगा? What is it, what is it? How can I shout from there?
दिखाओ, इशारा तो करो, तुम लोग तो
इशारा कर रहा
अरे लेकिन
क्लिक
है ना,
तुम समझो ना।
कर रहे हो। I figured you are continuously clicking.
इशारा कर रहा है,
That's how I got
इशारा कर
हाँ तो बस,
it.
रहा है तो ये देखता नहीं यार, इशारा कर रहा है, चुप भी बोल रहा है, चुप चुप इधर
क्या बोल रहे हो यार?
तो क्या उधर से आईडी बताने का?
आओ, ऐसा वो भी इशारा कर रहा है, पर उसको
Okay, next time also I will also do the same. Okay, तुम उधर देखते समय I will do this and then I'll say I did this.
you do, yeah fine. Yeah
Finish. I know.
ये देखो क्या है यार, ये देखो। हाँ
If I see something, I wave, I tell, I make a issue before even clicking. I make. I will also treat you the same way you have treated me.
या है, मैं क्या बोलेगा।
This is not nice.
हाँ
ये और हमको लगभग 2 घंटा है, अभी खाना भी नहीं हुआ है हमारा।
सी अपना
हानले में 3 बजे तक पहुंचने का हमारा टारगेट है, 2:30 से 3 बजे तक।
अभी हम सागाला पास से गुजर रहे हैं।
सो हम लोग आए धारकी तिलिंग, क्या है, सागा रेस्टोरेंट होम स्टे, ये सागा विलेज में, और बढ़िया इन्होंने हमें खाना दिया है। दाल राइस, आलू का सब्जी और दही। दही के साथ मैंने अभी चीनी मंगाया है क्योंकि ये लोग को चलता है, मुझे चीनी चाहिए ही चाहिए।
चीनी हमको नहीं चाहिए।
ये चीन को है ना, चाइना को ऐसा मिक्स करे खाने में जो मज़ा है ना वो अलग ही है। आज चाइना बॉर्डर देख के है ना तो इतना दिल में ये आया है ना। <laughs> हाँ, thank you.
और थोड़ा और मिल सकता है क्या दाल सब्जी?
दाल और सब्जी।
रोड की हालत देखिए।
अरे वाह, फिर एक बार केयांग के दर्शन।
Just give me 1 minute.
Black neck crane, और वो भी अपने बच्चों के साथ में। वाह, रोड से ही मस्त इजी सेटिंग हो गया।
लोमा चेक पोस्ट के बाद में हम लोग जैसे ही रोंगो विलेज पहुंचे, उसके बाद में पूरा हरियाली वाला जो जगह है यहाँ पे आपको केयांग और साथ में ही सबसे इम्पोर्टेंट जो है ब्लैक नेक क्रेन मिल सकता है, जो हमें मिला अभी, और वो लेके अभी हम लोग जा रहे हैं हानले।
अभी रोड भी अच्छा हो गया।
रोड भी बहुत बढ़िया है, मैं आपको रोड भी दिखा देता हूँ। रेत के ऊंचे ऊंचे पहाड़ यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके पहले जितने भी पहाड़ थे वो रॉकी थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे पूरा रेत ही रेत है। सो एकदम अलग सा nature यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। और हानले का रोड देखिए कितना बढ़िया है। लोमा के बाद से एकदम रोड कंडीशन सुधर गई है। लोमा तक बहुत हालत बेकार थी।
यार बाइक राइडिंग को क्या मज़ा आता होगा यहाँ पे। एकदम मस्का रोड है, ऊपर देखो स्काई एकदम क्लियर है।
हम लोग हानले में ऑलमोस्ट पहुंच गए, ऑलमोस्ट 9:57।
और ये देखिए हानले में हमारा स्वागत है, welcome board. यहाँ रहने के लिए काफ़ी सारे होम स्टेज है।
और हमारा होम स्टे आ गया है, पद्मा होम स्टे।
ऑलरेडी लेट हो चुके हैं, सो अभी हम फटाफट निकलेंगे हानले एक्सप्लोर करने के लिए।
और सर कैसे हो?
बस बढ़िया बढ़िया। <laughs> 3:23 हुए हैं और हम लोग हानले एक्सप्लोर करने के लिए निकले। Friends ready?
Yes.
Ready for exploring Hanle?
Yeah, we'll see how it goes. Yeah.
Yes.
ये जो लेफ्ट साइड में पहाड़ियाँ दिख रही है ये पूरा यूरेशियन ईगल आउल का हैबिटेट है। वो देखिए ऊपर बैठा है, एकदम ऊपर। अरे यार ये साइड तो देख, वाह, अब थोड़ा बहुत काम बन सकता है।
और guys lifer done.
Eurasian eagle owl,
Yes.
Eurasian Eagle at Hanle.
Hanle, lifer, super lifer, very good photos, everything.
Yeah, lifer, good photos, everything done.
ये यहाँ पे क्या बैठा है रे भाई, उड़ गया। डेजर्ट विटियर यहाँ काफ़ी सारे हैं। मोनेस्ट्री से आगे हम लोग आ चुके हैं।
ये गाड़ी भी शायद पलास कैट के लिए ही रुकी है।
सो गाइज अभी हम पलास कैट वाले लोकेशन पे आए हैं और ये जो सामने मैदान है वहाँ पे उसका फीडिंग चालू है, लेकिन काफ़ी लंबा है, साइटिंग काफ़ी लंबा हो रहा है, तो उतना मेरा P900 का रेंज भी नहीं जा रहा है। आप सोचिए कितना लंबा रहेगा। सो अभी हम लोग वेट करेंगे यहीं पे कि वो क्रॉस करके, रोड क्रॉस करके वापस अपना जो उसका डेन है वहाँ पे जाएगी। सो तब तक वेट एंड वॉच। यहाँ पे एक गाड़ी खड़ी है पलास के लिए, ये सेकंड गाड़ी खड़ी है पलास के लिए, और वो थर्ड गाड़ी खड़ी है पलास के लिए। <laughs> सारा अपना अपना लग आजमाने वाले। और राहुल जी आप कितने दिन से हैं यहाँ पे?
1 वीक हो गया ऑलरेडी.
अच्छा,
So we have got it like 2-3 times, but थोड़ा पास से मिल जाए तो अच्छा है।
अरे वाह, <laughs> यस यस।
देखते हैं।
ये मेरे लेफ्ट साइड पे जो पहाड़ी दिख रही है इस पे उसका डेन है। ये रास्ता क्रॉस करने के बाद ये राइट साइड में पूरा जो मैदान है वहाँ पे उसका फीडिंग ग्राउंड है। लाइट भी पूरा लो हो चुका है, पूरा क्लाउडी है।
देखिए राहुल जी ने ये क्या लगाया है, टाइम लैप्स, जो क्लाउड का मूवमेंट है वो इसमें वो कैप्चर करने वाले हैं।
राहुल जी वहाँ की क्या खबर?
नहीं है कुछ भी।
नहीं।
जेसीबी वाले काम कर रहे हैं ना, माइट भी उससे भी थोड़ा डिस्टर्ब हो। 3 जेसीबी काम कर रहे हैं, जियो का फाइबर का कुछ काम चल रहा है
ओ हो हो,
मोस्ट लाइकली उसकी वजह से।
वेट एंड वॉच, दूसरा कोई रास्ता नहीं है।
अभी कहाँ पे?
सबसे राइट में एक बच्चा है, सबसे लेफ्ट में माँ है, उसके राइट में बच्चा है एक और।
अब लगभग उनका फीडिंग ख़त्म हो चुका है और पूरा फैमिली वापस डेन में लौटने का वक्त आ चुका है।
नहीं है,
Distant shot, absolutely distant shot.
दोनों है,
बहुत दूर का तो लेकिन रिकॉर्ड।
दोनों एडल्ट है।
हाँ हाँ शायद
दोनों नहीं, एक माँ एक।
यार दो दो आ रहा एक।
ये मेरे 500 में भी नहीं आ रहे, तुम लोग को कैसे मिल रहे हैं? नहीं अभी तो निकलना पड़ेगा, लाइट भी लो हो चुका है, है ना?
अभी तो हाँ
और अभी ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो गया तो कल भी नहीं आएगा।
हाँ नहीं आएगा सुबह, तो इसलिए हम अभी सेशन रैप कर रहे हैं, कल सुबह आएंगे।
यस, निकलना ही बेहतर। यस।
अभी।
सो चलो गाइज निकलते हैं। Thank you for watching this vlog और मिलते हैं कल नए व्लॉग में।